Hello दोस्तों, my youtube channel medico adda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, IVRI veterinary counseling 2020 के जो registration process कैसे करना है, उसकी टोटल सीट कितनी है और उसका जो डिटेल शेड्यूल है वो क्या है और कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना है, उन सब के बारे में हमने लास्ट video में बात कर ली थी। तो ये उसी video का 2nd part है। तो यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो उस video को आप देख सकते हो। मैंने उस video का link जो है इस video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो दोस्तों, इस video में हम बात करने वाले हैं जो इसका bond है वो कितना है और कौन-कौन से जो affidavit आपको बनवाने हैं और जो फर्स्ट ईयर है उसकी फ़ीस कितनी है और registration process आपको कैसे करना है, Step by step इस video में मैं बताने वाला हूँ। इसलिए video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखें। और दोस्तों, यदि हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलती रहेगी। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं video को बिना देर के, video के एंड तक बने रहे। हेलो दोस्तों, तो हमने लास्ट video में बात की थी IVRI veterinary counseling 2020 के रिगार्डिंग कि इसका registration process आपको कैसे करना है, इसका डिटेल शेड्यूल क्या है, टोटल सीट कितनी है, रजिस्ट्रेशन फीस कितनी है, इन सभी पॉइंट के बारे में हमने डिस्कस किया था। कुछ पॉइंट छूट गए थे, जैसे इसके affidavit आपको कौन-कौन से affidavit बनवाने हैं और bond आपको कैसे एग्रीमेंट करना है, ये इन सब के बारे में इस video में बात करने वाले हैं। तो ये पिछले video का ही 2nd part है। यदि आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका link दे रखा है, वहाँ से जाके आप उस video को देख सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इस video को स्टार्ट करते हैं। तो इस video में हम बात करने वाले जो bond है उसके बारे में और affidavit और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की फ़ीस कितनी है, तो इन सब के बारे में हमने पिछले video में बात कर ली थी। तो वो आपने नहीं देखा तो उसको आप इस video के डिस्क्रिप्शन में link दे रखा है, वहाँ से जाके देख सकते हो। Reservation, eligibility criteria, qualification, physical disability, detail schedule, इस सब के बारे में हमने लास्ट video में बात कर ली थी। इसका रजिस्ट्रेशन फ़ीस कितनी है और कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, तो इन सब के बारे में हमने लास्ट video में बात कर लिया था। तो इस video में हम सबसे पहले बात करते हैं जो इसकी first year, second year, third year, fourth year की फ़ीस कितनी है। तो जो जनरल कैटेगरी है उनके लिए जो फर्स्ट ईयर की फ़ीस है वो है उनतीस हज़ार नौ सौ और सेकेंड ईयर थर्ड ईयर की जो फ़ीस है वो है तेरह हज़ार पाँच सौ पचास। फोर्थ ईयर की फ़ीस जो है वो बीस हज़ार तीन सौ पच्चीस है और इसकी इंटर्नशिप की जो फ़ीस है वो है दस हज़ार। लेकिन जो S C S T category है उनके लिए फ़ीस जो है वो थोड़ी कम है। फर्स्ट ईयर की fees S C S T category वालों के लिए अट्ठारह हज़ार आठ सौ पचास, सेकेंड एंड थर्ड ईयर की जो फ़ीस है वो है पच्चीस सौ और फोर्थ ईयर की जो फ़ीस है वो है सैंतीस सौ पचास और इंटर्नशिप में कोई फ़ीस नहीं है इसकी। तो ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप देख सकते हो इसकी फ़ीस बहुत ही कम है।
उसके बाद में इंस्ट्रक्शन जो आपको अच्छे से रीड कर लेना एक बारी। यहाँ पे दो पॉइंट दे रखे हैं, ये bond के रिगार्डिंग है। आपका ये bond का जो एग्रीमेंट है आपको साइन करना पड़ेगा और यदि आप कॉलेज को छोड़ते हो तो फिर आपको जो bond है वो आपको पे करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप इनको पढ़ सकते हो। इसके बाद में हम बात करते हैं आपको कौन कौन से जो सर्टिफिकेट है वो बनवाने हैं। जो एससी और एसटी कैटेगरी वाले हैं उनके लिए कास्ट सर्टिफिकेट है, उसका ये प्रोफॉर्मा दे रखा है, आपको ऐसा सर्टिफिकेट बनवाना है और उसको जमा करवाना है। ओके दोस्तों, उसके बाद में बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए, ये ओबीसी जो कैटेगरी है उनके लिए सर्टिफिकेट है। और उसके बाद बात करते हैं ये अंडरटेकिंग जो फॉर्म है ये केवल ओबीसी कैंडिडेट के लिए। ओके दोस्तों, ये सभी कैंडिडेट के लिए नहीं है, केवल ओबीसी कैंडिडेट के लिए। तो ये अंडरटेकिंग जो फॉर्म है वो केवल ओबीसी कैंडिडेट के लिए है। आगे बात करते हैं और कौन कौन से एफिडेविट है जो आपको बनवाने हैं। तो ये ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों का सर्टिफिकेट है जो भी आपको बनवाना है यदि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हो तो। इसका ये प्रोफॉर्मा दे रखा है। आगे बात करते हैं और कौन से एफिडेविट है जो आपको बनवाने हैं। अगर आप डिसेबिलिटी कैटेगरी में आते हो तो उसके लिए ये सर्टिफिकेट दे रखा है जो आपको बनवाना है। सभी कैंडिडेट को नहीं बनाना, केवल जो डिसेबिलिटी कैंडिडेट है उनको ये सर्टिफिकेट बनवाना है। उसके बाद में आगे बात करते हैं, अगर आप आपने बारहवीं जो है वो 2020 में की है तो आपको गैस गैप सर्टिफिकेट बनवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि आपने 2019-18 में की है तो आपको गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको सौ रुपये का स्टाम्प पेपर लेना है और तहसील में कोई भी एडवोकेट है वो आपका जो गेट गैप सर्टिफिकेट है वो बना देगा। ओके दोस्तों, तो ये गैप सर्टिफिकेट बनवाना यदि आपने गैप लिया है तो, और आपने इसका जो परफॉर्मा ये दे रखा है और सौ रुपये का जो स्टाम्प है उस पर आपको ये गैप सर्टिफिकेट बनवाना। ओके दोस्तों, आगे बात करते हैं। ये मेडिकल सर्टिफिकेट है जो आपको चीफ मेडिकल ऑफिसर या फिर अपने जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ से जाके आप ये मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हो। ये बहुत ज़रूरी है, आपको बनवाना पड़ेगा वरना आप काउंसलिंग से बाहर हो सकते हो। ओके दोस्तों, आगे बात करते हैं कि ये एफिडेविट जो एंटी रैगिंग है उसका है। ये आपका एक तो आपका बनेगा और एक आपके पेरेंट्स का बनेगा, तो दो एफिडेविट बनेंगे एंटी रैगिंग वाले, एक आपका और एक आपके पेरेंट्स का। ओके दोस्तों, आगे बात करते हैं और कौन से एफिडेविट है जो आपको बनवाने हैं। ये bond वाला एफिडेविट है जो आपको साइन करना है, ये आपको भी, ये भी सौ रुपये का जो स्टाम्प है उस पर ही बनवाना है। तो इसमें ये एग्रीमेंट है जो आपको साइन करना पड़ेगा और यदि आप कॉलेज को फिर छोड़ते हो तो आपको पचास हज़ार जो है वो bond आपको पे करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, तो ये है इसका bond, तो पचास हज़ार है। और आगे बात करते हैं और क्या है।
तो दोस्तों आपको जो कुछ डॉक्यूमेंट जो हैं वो इनकी ईमेल आईडी पर आपको स्कैन करके सबमिट करने हैं। उनके बारे में मैंने बता दिया था कि उनका जो फॉर्मेट है वो जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए और उसको आपको 31 दिसंबर से पहले पहले आपको उनकी ईमेल आईडी पर सेंड कर देना है। ओके, अब बात करते हैं इसका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है Step by step. तो सबसे पहले आप यहाँ से लॉगिन करोगे तो यहाँ से आप नई यूज़र हो तो साइन अप करना। साइन अप करने के बाद में रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा, इसको आप अच्छी तरह से फिल करना। उसके बाद में यहाँ से आप बैंक डिटेल, अपनी डिटेल पूरी यहाँ से अच्छी तरह से इसको फिल कर देना। इसको फिल करने के बाद आगे आपका नीट डिटेल बननी है, आपको एप्लीकेशन फॉर्म, नीट के रोल नंबर, कितने मार्क्स आए हैं, कितनी रैंक है, कौन सी कैटेगरी है, उन सब के बारे में यहाँ पर आपको फिल करना है। ओके दोस्तों, आगे बात उसके बाद में आपके पास आएगा क्वालिफिकेशन डिटेल बननी है और उसके बाद में आपको यहाँ से फ़ी डिटेल्स, आपकी जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है जैसे कि एस टी और एस टी और एस सी कैटेगरी वालों के लिए 500 है, ओबीसी जनरल कैटेगरी वालों के लिए 1000 है, तो आपको पे करनी है। ओके दोस्तों, ये ऑनलाइन ही पे करनी है आपको। और इसके बाद में ये कुछ डॉक्यूमेंट है जो आपको अपलोड करने हैं और इनकी जो साइज़ भी दे रखी है और फॉर्मेट जो है वो जेपीजी और जेपीईजी के फॉर्मेट होना चाहिए। और यहाँ से आप देख सकते हो कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं और इनकी यहाँ डॉक्यूमेंट जो है उनकी यहाँ साइज़ भी दे रखी है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट है, नीट का एडमिट कार्ड, नीट का रैंक कार्ड, तो इन सब एड जो डॉक्यूमेंट है इन सबको आपको इन साइज़ में अपलोड करना है। ओके दोस्तों, तो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो video को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास इसको शेयर करना। और यदि इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूँगा आपके कमेंट का रिप्लाई करना। ओके गाइस, तो आज की video में यहाँ तक ही। तो thank you and good bye, मिलते हैं नेक्स्ट video में।